KISAN ANDOLAN का आज तीसरा दिन है और मैं मौजूद हूं दिल्ली हरियाणा के पास TIKRI BORDER पर और आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि किस तरीके के अरेंजमेंट्स, सिक्योरिटी अरेंजमेंट्स किए गए हैं अ, सरकार की तरफ से, प्रशासन की तरफ से अ, कि जो किसान है वो दिल्ली में एंटर ना कर सकें। आप देख सकते हैं बार्ब्ड वायर्स को, कटीली तारों को, कंक्रीट स्लैब्स को यहाँ पर रोड पर रखा गया है। इसके अलावा उनके पीछे कैंटर्स को खड़ा किया गया है। जगह जगह पर बैरिकेड्स लगाए गए हैं। आप देख सकते हैं जवान यहाँ पर तैनात हैं पूरे फुल प्रोटेक्टिव गियर के अंदर। आप देख सकते हैं लाठी उनके पास है, टीयर गैस जो शेल्स हैं वो उनके पास हैं, तमाम चीजें से लैस हैं ये जवान। और कोशिश यही कि जो किसान हैं, आंदोलनकारी किसान जो हैं वो दिल्ली में एंटर ना कर सके। इसके अलावा एक और तस्वीर मैं चाहूंगा आप आ, मेरे सहयोगी अमित बदवार आपको दिखाएं। आप देख सकते हैं एक गली है, आ, उसको भी ब्लॉक किया गया है, वहां पर एक ट्रक खड़ा किया गया है, उसके आगे एक कंक्रीट स्लैब लगाया गया है ताकि जो किसान है वो किसी प्रकार से, जो आंदोलनकारी किसान है वो दिल्ली में एंटर ना कर सके। पूरी प्रिकॉशन ली जा रही है कि जो एजिटेटिंग फार्मर्स हैं वो दिल्ली में एंटर ना कर सके। आप देख सकते हैं उस तरफ भी बैरिकेड्स लगाए गए हैं। कोशिश है सरकार की, प्रशासन की कि जो आंदोलनकारी किसान हैं उनको दिल्ली आने से रोका जाए। ये एक बैरिकेड्स नहीं है, इसी तरह से तमाम बैरिकेड्स इस रोड पर लगाए गए हैं और ताकि लोगों को, यानी आम लोगों को दिक्कत ना पेश आए, इसलिए थोड़ा सा स्पेस दिया गया है। मैं चाहूंगा मेरे सहयोगी अमित बदवार आपको दिखाएं कि किस प्रकार से जो लोकल जो लोग हैं उनको जाने के लिए एक छोटा सा स्पेस छोड़ा गया है ताकि आम जो जनजीवन है वो अस्त व्यस्त ना हो, लोग आ, आ पाए, जा पाए। हालांकि ट्रैफिक को रेगुलेट किया जा रहा है, ट्रैफिक यहाँ पर पूरी तरीके से बंद है। और आप देखिए जब भी इस प्रकार का कोई आंदोलन होता है तो उसका एक कोलैटरल डैमेज भी होता है। मैं उसकी आपको एक बानगी दिखाना चाहूंगा। आप देख सकते हैं वहां पे एक पोस्टर लगा हुआ है जिसपे लिखा हुआ है आ, किसान भाइयों से प्रार्थना, वो यहाँ इस जगह पर ना बैठे क्योंकि इससे उनके रोजगार पर फर्क पड़ता है। अगर किसान यहाँ बैठेंगे तो यहाँ से आवाजाही बंद होगी, सामान का जो ट्रांसपोर्टेशन है वो बंद होगा, जिसकी वजह से लोगों को दिक्कत होगी। इस वजह से यहाँ पर जो व्यापारी हैं वो अपील कर रहे हैं कि किसान यहाँ पर नहीं बैठे। आज तीसरा दिन है, किसान आज आक्रामक बिल्कुल नहीं है। उनका ये कहना है कि वो चाहते हैं कि सरकार के साथ जो बातचीत चल रही है, जो आज पांच बजे चंडीगढ़ में होगी, उसका वो इंतजार कर रहे हैं कि उसके बाद जो उनके लीडरान उनको गो अहेड देते हैं कि आगे किस प्रकार से चलना है, उसके बाद फैसला लिया जाएगा। आज किसान दिल्ली की ओर नहीं बढ़ेंगे। सरकार का साफ तौर पर कहना है कि वो बातचीत के लिए तैयार है, लेकिन किसानों को भी अपनी मांगों की जो फिस्कल रियलिटीज हैं उनको भी समझना होगा।